ज़रूरी बात यह है कि यह लोग पटना के रहने वाले थे जो यहाँ पे चिंते की घटना का अंजाम देने के नियत से आये थे तो उस चीज़ पे हम लोग काम कर रहे हैं मुजफरपुर में अब दूसरे जिलों से आ रहे हैं अपराधी कटिहार के कोड़ा गैंग के बाद पटना के दो बदमाशों को पुलिस ने पकड़ा नरसंडा पुल के पास ध्यात लगा कर बैठे थे अपराधी मुजफरपुर में अब लोकल अपराधियों के साथ साथ अन्य जिला के अपराधियों का खौफ भी बढ़ गया है अपराधी दूसरे जिले से आकर यहां अपराधी घटना को अंजाम दे रहे हैं कई न कई मुजफरपुर इन अपराधियों के लिए सौफ्ट टार्गेट बन चुका है बीते दुनों कटिहार के कोड़ा गैंग ने सदर थाना के एक व्यवसाई से आठ लाक रुपे की लूट कर ली थी हलाकि पुलिस ने उन सब को पकड़के आठ लाके अभी बरामत कर लिया था वहीं जिला में कई वारदातों को समस्तिपूर और सीतामरी के अपराधियों ने अंजाम दिया है मंगलवार को काटी थाने की पुलिस ने पटना के दो संदिग्द अपराधियों को गिरफतार किया है ये अपराधि काटी के नरसंडा फ्लाई ओवर के पास घात लगा कर बैठे थे पुलिस की गश्टी टीम को दोनों बदमाश संदिग्द स्थिती में दिखे तो पुलिस ने उन्हें पूछ ताश के लिए रोका पुलिस की नजर परते दोनों अपराधि भागने लगे पुलिस ने दोनों का पीछा किया जैसे ही अपराधि पुल से नीचे उत्रे वैसे ही स्थानिये लोगों ने उन्हें दबोच लिया हाला कि पुलिस उनके पीछे थी पुलिस ने स्थानिय लोगों के कबजे से उन दोनों अपराधियों को छुड़वाया और गिरफतार कर अपने साथ ले गई इनके पास एक देशी कट्टा और तीन जिन्दा कार्तूस भी बरामत किया गया है इन दोनों की पहचान पटना के रोहित कुमार और सूरज कुमार के रूप में की गई है बियस पी अविशेक आनंद ने बताया कि अब तक किसी गिरोह का पता नहीं चला है लेकिन ये दोनों पटना से मुजफरपुर अपराध करने आये थे इसकी चान भी इन की जा रही है प्रारमभिक पूश्टाश में पता चला कि ये दोनों पटना से मुजफरपुर में लूट काट करने की नियत से आये थे वियार लाइब नौकले मुजफरपुर से मुकेश ठाकूर की रिपोर्ट प्षेलाल नाव के क्रिमिनल की उसके रेट छाप इमारी हमारी लगातार चालू थी और आसुचना संकलन भी किया गया तो और कल कुछ सूचना मिली जिस पर पुलिस द्वारा टीम बनाया गया काटी थान अक द्वारा और उसके मुख्य अभ्यूग गेना साह को गिरफ्तार क वह यह है कि रेगलर गश्टी और चेकिंग करवाई जा रही थी जो रात को हम लोग करवाते हैं हरो उसके दोरान एक संदिक्द बाइक को रोका गया पुलिस को देख पुलिस वहन को देख के बाइक वापस बुड़ के तेजी से भागने की कोशिश कर रही थी उस बाइक क की चेकिंग की गई जिसमें उन दोनों के स्पास से एक तेशी कट्टा उसके साथ तीन जिंदा कार्तूस और जो मुट्र साइकिल थी वह बरामद हुई और इन लोगों का जो है अपरादी के थिहास में पुलिस के दौरा देखा जा रहा है इस प्रकार दो अमुख केसे में पुलिस को काटी पुलिस को यह जो पहले बात करें इसमें जो यह जो गोली चलने की घटना हुई थी उसमें कुछ लोगों के दौरा आप इलड़ाई गोली चलाई गी ती जिसमें एक महिला और रान तोनों इलाज रहा था उसके में तुरित कारवाई करते हैं पुलिस के दौराएं फ़ले की गई ती अक्षलाल कि उसके वाद एक गिरफ़तारी कल उसके गोली बारी बाल को लेकि est यह जो दो अपरादी गिरफतार हुए यह दोनों पटना के हैं अभी तक जो इनिशेल चानमीन हुए उसमें यह दोनों पटना के अपरादी है जो कि लुट पार्ट की घटना को करने की नियत साय थे जो अभी तक इन से पूछताच में पता चला और इनके पास एक देशी कट द्वारा उसके द्वारा जो उसके पता दिकारी थे रजनीकांत उनके द्वारा उस गाड़ी को संदीक दवस्ता में देखा गया तो उसको रोखने कोशिश की गई गाड़ी के द्वारा भागा गया और उसको फिर पुलिस और लोग जब गाड़ी पुल्स उतर गई तो व वो हम लोग जरूर खोज लेंगे और इसमें जरूरी बात यह है कि यह लोग पटना के रहने वाले थे जो यहां पे चिंते की गटना का अंजाम देने के नियत से आये थे तो उस चीज़ पर हम लोग काम करना है थैंक यू संग्रे माभवारी डेकर प्राइट लिमिटेड मतलब अ कम्लीट फ्लूर सलुशंस न्यू जिरो माइल दादर रोड मुझाफर पूर कॉल डबल नाइट 3 4 7 5 3 3 1 1